आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं, इस औरत से अभी के अभी रिश्ता तोड़ दीजिए, क्योंकि आप इस औरत को अपना मानते हैं, लेकिन यह औरत आपको सबसे बड़ा अपना दुश्मन मानती है। इस औरत ने पिछले ट्वेल्व सालों से आपकी पीठ पीछे आपको बर्बाद करने के लिए कई सारे हथकंडे अपनाए हैं, आपको परेशान करने के लिए, आपके परिवार की खुशियां छीनने के लिए। इसने आपके ऊपर टोने टोटके भी करवाए हैं, आपके ऊपर नींबू का जादू भी करवाया है, साथ ही आपका पुतला बनवाकर उस पर भी नींबू कांटे हैं। आपकी जिंदगी में पिछले कई समय में कई सारे दुख आए हैं और उन दुखों के पीछे की वजह केवल और केवल यह औरत है। यह औरत कोई पराई नहीं बल्कि आपकी अपनी ही है, आपके आसपास ही रहती है। इस औरत के अंदर सौ सांपों से भी ज्यादा जहर भरा हुआ है। आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि औरत से अपना रिश्ता अभी के अभी तोड़ दीजिए। इस औरत का आज मैं नाम बताऊंगा, इसका पता और इसकी पूरी कुंडली आपके सामने खोलकर रख दूंगा। जब आप इसका नाम जानेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे और पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। आपसे निवेदन करता हूं कि शुरू से लेकर आखिरी तक आज किस महत्वपूर्ण वीडियो को देखना, क्योंकि छोटी से छोटी जानकारी आपको जानना बहुत जरूरी है। समय बहुत ही कम बचा है और इस औरत ने आपको बर्बाद करने की माला जपनी शुरू कर दी है। वीडियो को शुरू करने से पहले बजरंग बली के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में जो भी जय बजरंग बली लिखेगा उसको अगले 24 घंटों के अंदर तीन बड़ी खुशखबरियां मिलेगी। आइए जानते हैं कि आखिर वह कौन औरत है जो आपकी पीठ पीछे रोजाना आपको बर्बाद करने के लिए तंत्र मंत्र के साथ साथ कई गंदी गंदी हरकतें कर रही हैं। आइए जानते हैं हमारे पूज्य गुरुजी की मधुर वाणी में। दोस्तों, यह लड़की आपके साथ कई समय से जुड़ी हुई है। कई समय से आपके जीवन में इस लड़की ने जहर घोलना शुरू कर रखा है। आपके जीवन में कई बड़ी बड़ी घटनाएं हुई हैं। दोस्तों, कई बार आप मरते मरते बच्चे हैं। कई बार आप दोस्तों मौत के मुंह से भी बाहर आए हैं। वह तो आपके कुछ कर्म अच्छे हैं, वह तो आपके कुलदेवी देवताओं का आपके ऊपर हाथ है, वह तो भगवान आपका साथ दे रहे हैं, वरना इस औरत के तंत्र मंत्रों ने आपको पूरी तरह से बांधे रखा है। आपके जीवन में बहुत से उतार चढ़ाव आए हैं, बहुत सी तकलीफ आई है, उसके पीछे की वजह मात्र यह लड़की है। देखिए दोस्तों, अक्सर इंसान का क्या होता है कि वह हमेशा सुंदर चीजों को देखकर आकर्षित हो जाता है। देखिए, जब एक पुरुष एक महिला को देखता है, अगर वह सुंदर हो तो वह उसके जाल में आसानी से फंस सकता है। रूप जो होता है स्त्रियों का, वह आसानी से पुरुषों को अपने जाल में फंसाने में मदद करता है। देखिए, आपकी यही सबसे बड़ी कमजोरी रही है हमेशा से, जिसके चलते आप दोस्तों ऐसी ऐसी महिलाओं के चंगुल में फंसे हैं जो आपके लिए बहुत बड़ी काल का काम करती है। एक बात का ध्यान रखना, आप में से कई सारे ऐसे पुरुष हैं जो शादीशुदा होने के बाद भी दोस्तों कई ऐसी महिलाओं लड़कियों के चंगुल में फंसे हुए हैं जो आपके जीवन में जहर घोल रही है।
देखिए, यह आपको बर्बाद करने के लिए हर हद तक जा सकती है। बहुत पहले दोस्तों, आपके जीवन में इस महिला ने आपके जीवन में काला जादू करवाया था, लेकिन आज तक उसका असर आपके ऊपर हो रहा है। देखिए, एक बात का हम आपको बता दें कि शादी होने के बाद पुरुष को किसी और महिला के साथ संबंध नहीं बनाने चाहिए, ना ही किसी वेश्या के पास जाना चाहिए। दोस्तों, ऐसा करने से अगर वह व्यक्ति, अगर पुरुष शादी के बाद भी दूसरी महिला के पास जाता है, उससे संबंध बनाता है, दोस्ती यारी रखता है, तो वह अपने घर में दोस्तों बुरी बुरी शक्तियों को आमंत्रित करता है। उसके घर में कभी भी माता लक्ष्मी नहीं आती है, इसलिए ऐसा काम कभी भी ना करें। दोस्तों, जीवन में एक मंत्र का ध्यान रखें, और वह मूल मंत्र क्या है? अगर आपको हमेशा सुखी रहना है, अगर आपको हमेशा अच्छा घर संसार बनाए रखना है, तो आपको केवल अपनी पत्नी के अलावा किसी और पर ध्यान नहीं देना है, यानी किसी और तीसरी औरत पर ध्यान नहीं देना है। फिर चाहे वह कितनी भी खूबसूरत हो, फिर चाहे वह कितनी भी अच्छी हो, कितनी भी मीठी बोलती हो, लाख आपकी पत्नी है, अच्छी नहीं दिखती हो, लाख आपकी पत्नी का रूप अच्छा नहीं है, वह अवगुण
ही है, फिर भी दोस्तों उसका साथ छोड़कर किसी और के पीछे नहीं जाना है, वरना आप अपने भाग्य का नाश खुद ही कर रहे हो, यह समझ लेना। क्योंकि जन्म, मृत्यु और विवाह, यह तीनों भगवान निश्चित करके भेजते हैं। लेकिन दोस्तों, जो भगवान तय करके भेजता है, अगर उसके खिलाफ जाकर आप ऐसी चीज कर रहे हो, इसका मतलब है आप अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मार रहे हो। आपको ऐसा नहीं करना है। भगवान ने जो लिखा है आपके जीवन में, उसको स्वीकार करिए। जन्म स्वीकार है, मृत्यु स्वीकार है, तो विवाह भी स्वीकार करना ही है। और अब बात करें दोस्तों, आपके आसपास ही कुछ ऐसी महिलाएं हैं, कुछ ऐसी औरतें मौजूद हैं जो आपको बर्बाद करने के लिए हर हद तक गुजर सकती है। देखिए, अक्सर हम कई सारी ऐसी महिलाओं से दोस्तों रूबरू होते हैं, कई सारी सी लड़कियां होती हैं जो चीज उनको अगर नहीं मिले, वह जो चाहती है, अगर आप उनको नहीं दोगे तो उनके मन में आपके प्रति कुंठा बैठ जाती है। अंदर ही अंदर वह आपको दुश्मन मान लेती है और वो नहीं चाहती है दोस्तों की आप कभी जीवन में फिर सफल हो, और यह भी नहीं चाहती कि कभी आप अपने परिवार में खुश रहे, इसलिए अपनी शादीशुदा जीवन में खुश रहे, इसलिए ऐसी महिलाओं से बचकर रहे जो आपके जीवन में जहर खोलने का काम करती है। इन महिलाओं का नाम क्या होता है? देखिए, आपकी राशि के लिए, आपकी राशि की महिला जो होती है, हमेशा आपका काल बनने का काम करती है दोस्तों। इसलिए आपको अपनी राशि की महिलाओं से ही बच के रहना है, उन पर ज्यादा भरोसा नहीं करना है। अगर वह महिला आपके घर परिवार में ही मौजूद हो तो भी उससे बच के रहना है, क्योंकि लाख वह अच्छी होगी, लाख उसमें अच्छे गुण होंगे, लेकिन न चाहते हुए भी कभी कभी ऐसी समस्याएं आ पड़ेगी जिससे वह आपको परेशान अवश्य करेगी।
अब दोस्तों जो बताएंगे वह ध्यान से सुनिए। देखिए, हम रोजाना कई सारे लोगों से मिलते हैं। आपकी जिंदगी जब से शुरू है तब से आपने कई लोग आपके जीवन में आए हैं, कई लोग आपके जीवन से गए भी हैं, कई रिश्ते जुड़े हैं तो कई रिश्ते समय के साथ साथ टूटे भी हैं, पीछे छूट गए हैं। तो दोस्तों एक बात का ध्यान रखें कि जीवन में रिश्तों का आना जाना तो चलता रहेगा, लोगों का आना जाना तो चलता रहेगा। कुछ रिश्ते आपके मतलब के साथ होंगे तो कुछ बेमतलब ही आपका दोस्तों जीवन भर साथ देंगे। कुछ बिना मतलब के रिश्ते कौन से होते हैं हम आपको बताते हैं। एक पत्नी का जो रिश्ता होता है वह बिना मतलब का होता है। अगर पत्नी अच्छी हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ कुछ कपटी पत्नी भी होती है जो अच्छे खासे जीवन को भी बर्बाद कर देती है। लेकिन यह सब लीला है दोस्तों उस ऊपर वाले की, इसलिए उनकी लीला पर कभी भी शक मत करिएगा। अब जो दो मिनट की बात बोलेंगे उसमें आपके पूरे जीवन की पूरी गुत्थी सुलझ जाएगी, इसलिए वह ध्यान से सुनिए। देखिए, अक्सर आपके आसपास कुछ ऐसी महिलाएं होती हैं, अक्सर आपके रिश्तेदारों में या आस पड़ोस ऐसी महिलाएं होती है जिसके चरण अच्छे नहीं होते। जब जब वह उसके चरण, उसके पांव आपके घर में पड़ेंगे, तब तब आपके घर में लड़ाई शुरू होगी, तब तक आपके घर में क्लेश होंगे, तब तक आपके घर में बुरा समय आएगा और आपके घर की जो लक्ष्मी है वह भी दूर चली जाएगी। लेकिन कुछ महिलाएं ऐसी भी होती हैं जिसके चरण अगर आपके घर में पड़ जाए तो आपके घर में खुशियां आ जाती हैं, आपके घर में धन दौलत की आवक बढ़ जाती है। कुछ महिलाएं आपको अपने आस पड़ोस में, अपने रिश्तेदारों की जो महिलाएं हैं उनका ध्यान रखना है, क्योंकि दोस्तों किसी का चरण अच्छा हुआ तो वह अच्छी बात है, उसको आप घर में न्योता दीजिए। लेकिन अगर किसी का बुरा है, आप नोटिस करिए, यह महिला मेरे घर में आती है तो मेरे घर में बुरा होने लगता है, मेरे घर में खराब खराब चीज होने लगती है, तो फिर उस महिला का आना धीरे धीरे बंद करवाइए या कुछ इसका हल निकालिए। साथ ही अगर कोई महिला आती है तो उसके बाद आपके घर में बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत बढ़िया हो रहा है, तो उसे महिला को आमंत्रित करिए। यह सब आपको नोटिस करना पड़ेगा, क्योंकि किसी किसी के जो चरण होते बहुत अच्छे होते हैं और महिला का हमारे जीवन में बहुत महत्व होता है। अपने घर की पत्नी को हमेशा खुश रखिए, क्योंकि अपने घर की जो पत्नी होती है उसमें साक्षात लक्ष्मी का रूप होता है। चाहे आपकी पत्नी कितनी भी आपसे झगड़ा करती हो, कितना भी उसका रूप आपको लग रहा है कि उसका रूप इतना अच्छा नहीं है, आप बाहर की औरतों पर अट्रैक्ट होते हो तो देखिए यह सब दोस्तों बहुत गलत बात है। दोस्तों किसी किसी का दिल थोड़ा कठोर भी होता है, लेकिन अपने घर की पत्नी लक्ष्मी का रूप होती है, काली का रूप होती है, इसलिए उनका सम्मान हमेशा करें, उनको कभी दुखी मत करें। अगर जीवन में सुख समृद्धि चाहते हो तो अपने घर की जो पत्नी है उसको हमेशा अच्छा रखो, हमेशा खुश खुश रखो। वह आपसे कुछ ज्यादा डिमांड नहीं करेगी, लेकिन आपके पूरे परिवार को लेकर चलेगी और आपके सुख दुख में आपका साथ देगी।
दोस्तों घर घर जाकर मिठाई बांटोगे, अगले 36 घंटे के अंदर कलयुग की सबसे बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर अकेले हो तभी देखना, आज बहुत ही खुशनसीब होगा जो इस वीडियो को देख पाएगा। जी हां दोस्तों, आपको हम बता दें कि सच्चाई सुनकर अगर आपकी आंखों से आंसू ना निकल जाए तो फिर कहना।
जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप और रंग से राजा बनने वाले हैं, लेकिन इसके बीच में जो रुकावटें हैं उन रुकावट को भी आपको समझना बहुत आवश्यक है और उन रुकावटों के समाधान भी आपको जानना बेहद आवश्यक है। दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आपने अपने जीवन काल में सुख का कोई फल अब तक नहीं देखा। दोस्तों, जो पैसा कमाते हैं वह इधर से आता है और उधर चला जाता है। जो थोड़ी बहुत आप मदद कर भी पाते हैं तो उससे ज्यादा लंबे समय तक संभाल नहीं पाते हैं। किसी ना किसी बहाने या कारण से वह बचत भी आपकी समाप्त हो जाती है। दोस्तों, अभी तक आपके जीवन में एक परेशानी खत्म नहीं होती थी तो तो कोई नई परेशानी खड़ी हो जाती थी। अभी तक आपके जीवन काल में कई समस्याएं आपको घेरे बैठी थीं। अपने जीवन काल में आप कभी दिल से खुशी नहीं हो पाए हैं। साथ ही लोग भी आपको परेशान करते रहते हैं। आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं करता है। जो बात आप कहना चाहते हैं लोग उसकी खिल्ली उड़ा देते हैं। दोस्तों, आपके जीवन काल में बहुत सारे ऐसे दिन आई हैं जिनमें आप अपने आंसुओं को लेकर बैठे हैं, फिर भी आप अपने दिल का हाल नहीं बता पाए हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें। यह वीडियो आपके जीवन काल की एक एक परेशानी को जड़ से खत्म ना कर दे तो फिर कहना। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी देने वाले हैं, जो समाधान बताने वाले हैं, दोस्तों आप उन्हें बिल्कुल ही ध्यान से सुने, इसलिए आज की इस वीडियो को तो पूरा देखें, भूल कर भी इसे मिस ना करें। दोस्तों, ये आपके जीवन का सवाल है। आपके जीवन काल में जो परेशानियां कई वर्षों से चली आ रही हैं, उन सभी परेशानियों का समाधान हम आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। और दोस्तों, आपकी परेशानी 100% समाप्त हो जाएगी, जड़ से खत्म हो जाएगी, इस बात का हम आपसे दावा करते हैं। तो आइए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले मां दुर्गा के सच्चे भक्त कमेंट में पूरे भक्तिभाव से माता को याद करते हुए जय मां दुर्गा अवश्य लिखें। दोस्तों याद रखें, जिनके साथ है माता दुर्गा उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। तो आइए दोस्तों बात करते हैं। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि दुश्मन आपको कभी भी कुछ नहीं देख सकते हैं। और दोस्तों, एक चीज आपने नोटिस जरूर की होगी कि जब कभी भी आप सफल होते हैं, आप प्रसन्न होते हैं। जब भी आपको कोई चीज आपकी मेहनत से मिलती है तो यह दुश्मन आपके खिलाफ कुछ ना कुछ इस षड्यंत्र अवश्य रचते रहते हैं, जिससे आपके अच्छे दिन आपसे छीन जाते हैं। लेकिन दोस्तों, यह तो बात है उन दुश्मनों की जो बाहर की है, लेकिन उन दुश्मनों का क्या है जो आपके अपने हैं, आपके घर में बैठे हैं, आपके नजदीक बैठे हैं, जो आपको चैन से जीने नहीं देना चाहते हैं। जी हां दोस्तों, आपको सुनकर बहुत आश्चर्य होगा, लेकिन आपके आसपास ही कई ऐसे लोग हैं जो आपको हर किसी भी खुश नहीं देखना चाहते हैं, आपके खिलाफ षड्यंत्र रचते रहते हैं, लेकिन बाहर से ऐसा दिखावा करते हैं जैसे कि भी आपके बहुत ही खास हैं, बहुत ही सगे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आपके लिए मन में विश्व खोलकर बैठे हुए हैं।
दोस्तों, हम आपको बता दें कि ऐसे दुश्मन बहुत खतरनाक होते हैं जो छुपे रहते हैं, अपने बनकर हमारे नजदीक रहते हैं। इनसे आपको सावधान रहने की बहुत आवश्यकता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आप बड़ी ही संतोषी प्रवृत्ति के इंसान हैं। यदि आपको अपने जीवन में कुछ बड़ा नहीं मिला, छोटा मोटा ही मिल गया, तब भी आपने जैसे तैसे अपना गुजारा कर लिया, अपना काम चला लिया है। किसी के सामने आपने अपना रोना कभी नहीं रोया है। लेकिन आप दूसरों को खुशी देने में बहुत विश्वास रखते हैं। आप अपनी खुशियों का, अपने अरमानों का गला घोंट कर भी दूसरों को खुशियां देते रहते हैं। आपकी ही बात कर रहे हैं। आप भी कभी आज तक कदर हो नहीं पाई है जैसा आप दिल से साफ और बड़े ही प्रेमी स्वभाव के इंसान हैं। वैसे आपको कभी इज्जत और सम्मान मिल नहीं पाया है। लोग दिखावे के तौर पर आपको बाहर बाहर से तो सम्मान देते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आपके लिए गिरना पाल कर बैठे हैं। जी हां दोस्तों, आपकी कभी कदर भूल नहीं पाई है। और आश्चर्य की बात यह है कि चीन के लिए आपने अपना सब कुछ न्योछावर किया, अपने पास कुछ भी नहीं रखा। यहां तक कि आप हमेशा उनकी भलाई के बारे में सोचते रहे, लेकिन उन लोगों ने कभी भी आपकी फीलिंग्स की, आपकी भावनाओं की कद्र नहीं की। लेकिन दोस्तों, हम आपको बता दें कि हर इंसान की सहन शक्ति की एक सीमा होती है, फिर भी हम आपकी राशि वाले जातकों की सहन शक्ति अपार होती है। आप कितना ही परेशान हो जाए, कितनी ही तकलीफ हो में गिर जाए, फिर भी आप दूसरों के सामने गिड़गिड़ाते नहीं हैं, अपनी हौसले कभी कमजोर होने नहीं देते हैं। यही तो आपकी राशि की बहुत बड़ी खूबी है। आपकी यही खूबी आपको एक दिन बहुत कामयाब बनाती है। दोस्तों, आप मन ही मन अपना कुछ करने का, अपना कारोबार करने का, आत्मनिर्भर बनने का ख्याल रखती है और सपने भी देखते हैं। इसी की वजह से आप कई ऐसे कार्य करते भी रहते हैं जिनमें आपको परेशानियां भी हासिल होती हैं, लेकिन बहुत जल्द आपको बहुत बड़ी कामयाबी है भी हासिल होने जा रही है। जी हां दोस्तों, दोस्तों आपके राशि के जातकों की एक बहुत बड़ी खूबी यह है कि आप लोग किसी के सामने गिड़गिड़ाना नहीं जानते हैं। दूसरों के सामने भीख मांगना और गिड़गिड़ाना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अपनी हौसले कभी कमजोर होने नहीं देते हैं। यही तो आपकी राशि की बहुत बड़ी खूबी है। आपकी यही खूबी आपको एक दिन बहुत कामयाब बनाती है। दोस्तों, आप मन ही मन अपना कुछ करने का, अपना कारोबार करने का, आत्मनिर्भर बनने का ख्याल रखती है और सपने भी देखते हैं। इसी की वजह से आप कई ऐसे कार्य करते भी रहते हैं जिनमें आपको परेशानियां भी हासिल होती हैं, लेकिन बहुत जल्द आपको बहुत बड़ी कामयाबी है भी हासिल होने जा रही है। जी हां दोस्तों, दोस्तों आपके राशि के जातकों की एक बहुत बड़ी खूबी यह है कि आप लोग किसी के सामने गिड़गिड़ाना नहीं जानते हैं। दूसरों के सामने भीख मांगना और गिड़गिड़ाना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है, चाहे इसके बदले में आपको कितनी ही परेशानियों का सामना क्यों ना करना पड़े।
आप अभी सब सहेली थी, लेकिन अपने आत्मसम्मान के साथ आप कभी भी समझौता नहीं करते हैं। दोस्तों, आपकी राशि के जातक जिस बात को अपने मन में ठान लेते हैं उस बात को पूरा करके ही मानते हैं। आपकी राशि के जातक कुछ जिद्दी स्वभाव के होते हैं और इसी जिद के चलते एक ना एक दिन बड़े लक्ष्य भी हासिल कर ही लेते हैं। आत्मनिर्भर बन जाते हैं और दूसरों की दया पर नहीं पड़ते हैं। और दोस्तों, यही हाल आपका तब होता है जब आप किसी के साथ प्रेम में होते हैं। जब आप किसी से प्यार करते हैं तो आप बड़े ही सच्चे दिल के साथ उनसे जुड़ जाते हैं। उनकी छोटी से छोटी बात भी आपको बहुत महत्व रखती है। आप हर वक्त उनके ख्यालों में खोए रहते हैं। उनकी छोटी से छोटी बात, छोटी से छोटी खुशी को आप पूरा करना चाहते हैं। सच्चे दिल से आप प्रेम करते हैं, लेकिन दोस्तों फायदा क्या है? आप अपने दिल की हर एक बात अपने सामने वाले को खुलकर बताते हैं, हर एक बात उसे अपने सच्चे दिल से बताते हैं, लेकिन सामने वाला आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं करता है, आपकी हर एक बात को ठुकरा देता है। आपकी भावनाएं उसके लिए कोई मायने नहीं रखती हैं। तो दोस्तों, ऐसे में फिर आपकी भावनाओं को जो ठेस पहुंचती है, जो आपको कष्ट मिलता है, वह बड़ा ही असहनीय है, बहुत ही तकलीफ दी है। जी हां दोस्तों, लेकिन आप ये सभ्य सह लेते हैं। दोस्तों, आपकी राशि की खूबी यही है कि आप लोग सभी कष्ट हंसते हुए सह लेते हैं। आपकी सहनशीलता अपार होती है। दोस्तों, आप लोग समझदार होने के साथ साथ बड़े ही दयालु प्रवृत्ति के होते हैं। आप लोग किसी पर पांच नहीं आने देते हैं, हमेशा दूसरों के भले के बारे में ही सोचते रहते हैं, अपना भला बाद में सोचते हैं। और आपके मन में एक विशेष बात यह चलती रहती है कि जब भी आप अपने भले के बारे में सोचते हैं तो आपको लगता है कि आप स्वार्थी हो रहे हैं, लेकिन यह सही नहीं है। इस संसार में हमें अपने बारे में, अपने भले के बारे में सोचने का पूरा अधिकार है। दोस्तों, आपके सामने यदि कोई बहुत परेशान है, बेचारे की हालत खराब है, तो आप हर हाल में उसकी मदद करेंगे। आप बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे। आपने कई बार दूसरों की मदद उस हाल में की है जब आप बिल्कुल भी मदद करने की स्थिति में नहीं थे, और उसके बाद फिर आप खुद बहुत परेशान हुए, लेकिन फिर भी आपने दूसरों की मदद करने में पीछे नहीं घटे हटे। दोस्तों, ये सब अच्छी बात है। हम कह रहे हैं कि आप ऐसा करें, कोई समस्या नहीं है, लेकिन अक्सर ऐसा देखा गया है कि आपकी राशि के जातक हमेशा दूसरों की मदद करने के चक्कर में अपना बहुत बड़ा नुकसान कराते रहते हैं, अपने जीवन में कहीं पीछे छूट जाते हैं, दूसरों को आगे बढ़ा देते हैं। तो इस चक्कर में आप कई चीजों से दूरी बना लेते हैं, या यूं कहें कि सफलता से आप पीछे छूट जाते हैं। दोस्तों, इन सब बातों में एक और बात बहुत खतरनाक है कि आपके भोलेपन का कई शातिर लोग लाभ भी ले जाते हैं। जी हां दोस्तों, आपने यह महसूस किया होगा कि कई बार लोग बड़े ही चालाकी के साथ में, बदमाशी के साथ आपकी भावनाओं का लाभ ले लेते हैं और बाद में आप ठगा हुआ सा महसूस करते हैं। तो अब आपको हम बताएं कि आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। यदि आपने अब सतर्कता नहीं अपनाई, अब आप अपने जीवन में बहुत बड़े गड्ढे में गिरने जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, अब आपको अपना भूलनापन त्यागना होगा। दुनिया इतनी सीधी सच्ची नहीं है जितनी आप इसे मानकर चलते हैं। जी हां दोस्तों, अब आपको थोड़ा सा सख्त रवैया अपनाना ही पड़ेगा। दोस्तों, अब आपको अपने मन में एक संकल्प करना है कि।